हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, abstract algebra का ये लेक्चर नंबर सेवन है। इससे पहले हम लेक्चर नंबर सिक्स तक हमने इसमें ग्रुप, उसके इम्पोर्टेंट थ्योरम्स, डेफिनेशंस, उससे ग्रुप से रिलेटेड डेफिनेशन जो भी थी, solved प्रॉब्लम और साथ ही सब ग्रुप, सब ग्रुप में भी ये सारी चीज़ें और साथ ही normal group, centre, centraliser, normaliser क्या क्या होते हैं, सब इम्पोर्टेंट डेफिनेशंस जो हैं वो हम पढ़ चुके हैं लेक्चर नंबर सिक्स तक। लेक्चर नंबर सेवन में हम cyclic group स्टार्ट कर रहे हैं। cyclic group क्या होता है? A group G is called cyclic group if there exist an element A belongs to G such that every element of G can be expressed as a power of A. या दूसरी तरह से डिफाइन करें, if G is a group then there exist an element A in G such that G बराबर A to the power n, n belongs to Z. Friends basically ये क्या कह रहा है, हमारे पास सपोज एक ग्रुप है जी, उसके एलिमेंट है हमारे पास A one, A two dot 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 A N, ये हमारे पास एलिमेंट है इसके, जो ये ग्रुप है ये इसके सारे एलिमेंट है। तो इसके लिए हम हमारे पास कम से कम एक एलिमेंट इसमें से, इन्हीं में से एक element A belongs to G इस तरह से होगा कि अगर इसमें सब बाइनरी ऑपरेशन स्टार है तो ए स्टार ए बराबर कुछ एलिमेंट इसका ए वन होगा, suppose A star A star A बराबर ए टू होगा। इस तरह से हम जब भी हम इनका सभी करते जाए करते जाएँ, इस तरह से ऑपरेट करते जाएँ तो इसके सारे एलिमेंट हो जाने चाहिए, आ जाने चाहिए। तो उस कंडीशन में हम कहते हैं कि अगर चूँकि हम एक ही एलिमेंट्स को बार बार ऑपरेट करा रहे हैं तो उस कंडीशन में दूसरा नया एलिमेंट आ रहा है और इससे ये सारे एलिमेंट ग्रुप जी के आ रहे हैं। तो उस कंडीशन में हम कहते हैं जो जी ग्रुप जो है वो cyclic group है और जो ए है या ऐसा एलिमेंट जिसकी जिससे बार बार ऑपरेट कराने पे एलिमेंट आ रहे हैं वो होता है हमारे पास जनरेटर, जनरेटर ऑफ ग्रुप। तो इस तरह से हम जनरेटर जो होता है जिसको हम बार बार ऑपरेट कराते हैं और, और जिससे हम बार बार या क्लोजर प्रॉपर्टी उसी एलिमेंट पे अप्लाई करके हम ग्रुप बना देते हैं, तो उस कंडीशन हम कहते हैं जो ग्रुप है वो cyclic group है और जो एलिमेंट है वो जनरेटर है। फॉर एग्जांपल ये देखते हैं जेड एन, जेड एन बराबर क्या है, zero one two dot dot N minus one और डिफाइन है हमारे पास addition modulo N is a cyclic group. Friends ये हमारे पास cyclic group तो होता है, cyclic group कैसे होता है, सपोज कि हम वन को ले लें, वन, तो वन प्लस एन वन बराबर हमारे पास क्या होगा, two, one plus N one plus N plus one बराबर थ्री, डॉट डॉट चलते हुए इसी तरह one N plus sorry one plus N modulo N है ये, अगर ये एन माइनस वन टाइम लें हम तो ये एन माइनस वन और एन टाइम लें वन मॉडुलो एन एन तो ये एन हो जाएगा। अब बेसिकली ये हमारे पास एन हो चुका है और modulo modulo n sum define किस तरह से होता है, ए प्लस बी, अगर a plus modulo n b define कर रहा है, a plus b if a plus b is less than n and a plus b या आर कहें r if a plus b greater than n, या जहाँ पे आर क्या है, आर जो होता है वो रिमाइंडर होता है, वो जो कि ए प्लस बी को एन से डिवाइड करने पर जो भी रिमाइंडर बचता है वो हमारे पास आर होता है। तो इस तरह से हमारे पास जब ये ए प्लस बी जब एन के इक्वल होगा तो उस कंडीशन में हमारे पास रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो। तो ये हमारे पास ऑटोमेटिकली ये एन जो है वो जीरो के इक्वल होगा, यानी आइडेंटिटी एलिमेंट के। तो इस तरह से हमारे पास जेड एन जो है वो एक cyclic group है। अब इसके बाद एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है, वो थ्योरम है हमारे पास order of a cyclic group is equal to its generator, यानी कोई एक cyclic group है तो उसका ऑर्डर जो होता है वो इसके जनरेटर के इक्वल होता है। जनरेटर क्या होता है, ऐसा एक एलिमेंट जो कि पूरे ग्रुप को जनरेट कर देता है। तो इसको हम प्रूव करते हैं, लेट जी बराबर ए, इस तरह से भी डिनोट करते हैं इसको, क्योंकि ये जो है, ये जो है एक इसका जनरेटर है। देन जी इज का is cyclic group generated by A, G जो है वो cyclic group है जनरेटेड बाय ए। तो इस कंडीशन में हमारे पास केस फर्स्ट लें हम। केस फर्स्ट क्या है, if order a, order of A is finite, order of A जो है वो फाइनाइट है उस कंडीशन में, then n is the least positive integer such that, यानी कि ऑर्डर ऑफ ए जो है वो फाइनाइट है और ऑर्डर ऑफ ए सपोज कि एन, तो उस कंडीशन में a to the power n बराबर ई होगा। ये हमारे पास हो गया। एन जो है वो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर है जिसके लिए a to the power n बराबर ई है। Consider the element a zero बराबर, हमने एलिमेंट को कंसिडर कर लिया, ए जीरो बराबर e, a, a square dot dot a n minus one. These are all element of G and n in number. ये एलिमेंट जो है जी में है और इसके नंबर्स क्या हैं, जी यहाँ पे देखो zero one element, two element, three element, dot dot n minus one तक ये एन एलिमेंट हो जाएंगे, तो ये एन नंबर्स हैं। अब हम पहले शो करेंगे कि ये जो एलिमेंट है ये सेम नहीं हो सकते, क्योंकि अगर ये सेम नहीं हो सकते, सपोज ये एलिमेंट सेम है इनमें से, तो उस कंडीशन में लेट अज्यूम कर लिया हमने a I equal to a j, जो कि आई और जे जो है वो लेस देन एन है और आई जो है ग्रेटर देन जे है। तो उस कंडीशन में हमारे पास ये हो जाएगा क्योंकि ये हमारे पास ए आई बराबर ए जे हो तो हमने A I dot A minus I बराबर A J sorry A minus J dot A minus J. A I भी एक एलिमेंट था तो ए उसका इनवर्स भी एक एलिमेंट होगा उसी में, तो ये होगा ए आई सॉरी ए जे एक एलिमेंट था, ए जे बिलोंग्स टू हमारे पास जी कर रहा तो ग्रुप का एलिमेंट था, तो ग्रुप का एलिमेंट का तो उसका इनवर्स भी एलिमेंट इसमें होगा, तो ए आई माइनस जे बराबर ये क्या हो जाएगा ई, तो ये हो जाएगा आई माई आई माइनस जे, चूँकि आई जो है वो एन से छोटा है, जे जो है एन से छोटा है और आई ग्रेटर देन जे है, तो उस कंडीशन में आई माइनस जे जो है वो एक नंबर होगा suppose R less than N and positive, जो लेस देन एन हो क्योंकि दोनों नंबर्स एन से छोटे हैं और आई जो है वो बड़ा है, तो इस कंडीशन में पॉजिटिव भी होगा और दोनों नंबर्स का माइनस कर रहे हैं कि बड़े में से छोटा माइनस कर रहे हैं और एन से छोटे माइनस कर रहे हैं, तो ये हमारे पास एन से छोटा होगा। तो ये आर जो नंबर है वो एन से छोटा और पॉजिटिव नंबर है, तो ये तो हो नहीं सकता क्योंकि इस तरह अगर ये होता हमारे पास ए आर की पावर ई पर हमने क्या लिया था, एन जो है फाइनाइट ऑर्डर का एलिमेंट है और, और एन जो था वो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर था, लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर था, सॉरी यहाँ पे एन जो था लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर था, तो A to the power R बराबर ई हो नहीं सकता, तो इस तरह से हम कह देंगे कि ये एलिमेंट जो है वो सेम नहीं हो सकते, which is a contradiction of the fact that order of A is n. Thus no two of the above n elements are equal, तो ये इक्वल नहीं हो सकते, इम्प्लाई करके G contain at least n element, ये होगा जी में एटलीस्ट एन एलिमेंट तो होंगे ही होंगे। We show that it does not contain any other element, अब हमें शो करना है कि इसके अलावा कोई और एलिमेंट एग्जिस्ट नहीं करेगा इसमें। Let x belongs to G, अब हमने इसके लिए क्या कर लिया, let x belongs to G है, कोई इसका कोई एलिमेंट है। Since G is cyclic generated by A, तो एक्स जो है वो भी कुछ ए की पावर की फॉर्म में लिखा जाएगा, तो उसको लिख लिया हमने एक्स बराबर ए की पावर एम, जहाँ पे एम को हमने ले लिया कि ये एन से कुछ बड़ा है, एम जो है वो एम जो है वो एन से बड़ा है, क्योंकि एम अगर एन तक था तब तब तक तो हमारे पास एन एलिमेंट थे, अब एन जब बड़ा है तो एम को क्या लिख सकते हैं, एम को लिख सकते हैं हम डिवीजन एल्गोरिथम से एन क्यू प्लस आर, तो यहाँ से ए एम बराबर क्या लिख सकते हैं, ए की power N Q plus R, तो ये हो गया हमारे पास ए की पावर एम बराबर ए की power N dot Q dot A की पावर एन की power Q dot A to the power R, but A to the power N क्या होता है, ई होता है हमारे पास, ये हमारे पास ऑलरेडी डिफाइन किया था हमने, तो ए की पावर क्यू भी ई होगा, तो ये होगा ए की पावर आर, यानी ए की पावर एम बराबर ए की पावर आर, बट आर जो क्या है वो आर जो क्या है यहाँ रिमाइंडर, रिमाइंडर क्या है जीरो से एन के बीच में, तो ये हो गया हमारे पास एक्स बराबर कुछ ए की पावर आर, यानी ए की पावर और ये जीरो से एन के बीच का एक नंबर, यानी एक्स जो है वो हमने जीरो से एन के बीच में लिया था, उन्हीं में से एलिमेंट है। तो इस कंडीशन हम कह सकते हैं कि ये इन्हीं में से कोई एक एलिमेंट है, E A A square dot dot A N minus one. तो यहाँ से हो गया जो जी में है वो ओनली एन एलिमेंट होंगे, तो ऑर्डर ऑफ जी बराबर एन एलिमेंट जो कि ऑर्डर ऑफ ए के इक्वल होंगे। अगर सेकंड केस देखते हैं, अगर order of A is infinite, अगर ऑर्डर ऑफ ए इनफाइनाइट हो उसके, उसके केस में in this case no two power of A can be equal. इस केस में कोई भी दो पावर जो होंगी वो इक्वल हो ही नहीं सकती। कि सपोज कर लें कि हमारे पास ए की पावर एन और ए की पावर एम जो है वो सेम है, तो उस कंडीशन में हम यहाँ पे जैसे हमने ए की पावर आई और जे में किया था तो ये हो जाएगा ए की पावर एन माइनस एम बराबर ई। बट यहाँ पे हम, हमने क्या किया था, ये जो था वो जनरेटर था और ए की पावर एन माइनस वन बराबर ई आ गया, यानी कि ये इम्प्लाई कर गया कि ए की प-, जो ऑर्डर ऑफ ए जो है वो फाइनाइट है, लेकिन ये हमारे पास क्या है, ऑर्डर ऑफ ए इनफाइनाइट लिया है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं ये तो कॉन्ट्राडिक्शन आ गया, इक्वल हो ही नहीं सकते। तो यहाँ से हम कह सकते हैं G contain infinite number of elements. ये हो गया हमारे पास। अब फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास, if A belongs to G be a finite order N, A belongs to G है वो एक एलिमेंट है फाइनाइट ऑर्डर एन का, एंड ऑल्सो ए की पावर एम बराबर ई है, देन सो दैट एन जो है वो एम को डिवाइड कर रहा होगा, ये हमें शो करना है। लेट ऑर्डर ऑफ ए, इसको सॉल्यूशन करें, लेट ऑर्डर ऑफ ए बराबर एन है, then by definition of N is the least positive integer. तो इसकी डेफिनेशन से जो एन जो होगा वो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर होगा कि जिसके लिए ए की पावर एन बराबर ई है। सपोज ए की पावर एम बराबर भी ई है फॉर सम एम, तो डिवीजन एल्गोरिथम से एम को क्या लिख सकते हैं, एन क्यू प्लस आर। तो यहाँ से हमारे पास जहाँ पे आर की वैल्यू क्या होगी, जीरो से लेके जीरो से less than equal to zero होगी और sorry greater than equal to zero less than N होगी। तो ए की पावर एम को लिख सकते हैं ए की power N Q plus R. तो ये, ये हो गया ए की पावर एम बराबर क्या है, ई बराबर ये हो गया ए की पावर एन की पावर क्यू डॉट ए की पावर एन। तो ये हो गया हमारे पास ई बराबर ये ए की पावर एन बराबर ई था तो ई बराबर ई डॉट ए की पावर आर, या हम कहें ए की पावर आर बराबर ई, ए की पावर आर बराबर ई। अब ए की पावर आर बराबर ई कब हो सकता है, जब आर बराबर अगर वन टू थ्री कुछ होगा तो हमारे पास यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगा कि हमने जो लिया था कि least positive, least positive integer है, तो हमारे पास ए की ए कब हो सकता है, जब जीरो हो, आर बराबर जीरो तभी हो सकता है। जब ये आर बराबर जीरो होगा तो उस कंडीशन में हमारे पास ऑटोमेटिकली जब आर बराबर जीरो होगा तो यहाँ से हमारे पास ये क्या हो गया, हमने एम बराबर एन क्यू, क्योंकि आर बराबर जीरो होगा एम बराबर एन क्यू या हो, हो गए, या ले सकते हैं एम अपॉन एन बराबर क्यू, जो कि हमें डिफाइन करना था कि एन जो है वो एम को डिवाइड कर रहा है, जो कि हमें शो करना था, ये यहाँ से शो हो गया हमारे पास। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास, If G is a finite abelian group, then show that order of AB is a divisor of LCM of order of A dot और order of B. And G जो है फाइनाइट ग्रुप है, देन उस कंडीशन में ऑर्डर ऑफ ए जी जो है वो डिवीजर होगा LCM of order of A and order of B का जो एलसीएम होगा उसका डिवीजर होगा। तो इसके लिए लेट ऑर्डर ऑफ ए बराबर हमने एम ले लिया और ऑर्डर ऑफ बी बराबर एन ले लिया और एलसीएम ऑफ एम और एन ले लिया हमने एल। देन एम जो है वो एल को डिवाइड करेगा, एन जो है वो एल को डिवाइड करेगा। तो एल को किस फॉर्म में लिख सकते हैं, एम डॉट आर वन, क्योंकि एलसीएम है तो एल को एम डॉट आर वन की फॉर्म में लिख सकते हैं। एल बराबर एल को क्या लिख सकते हैं, N dot R two. Now अब एक ए बी की पावर एल को क्या लिख सकते हैं हम, ए की पावर एल बी की पावर एल। क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि ए बी जो है वो आबेलियन है, हमारे पास आबेलियन ग्रुप दिया हुआ है, तो यहाँ से ए की पावर एल बी की पावर एल, तो ये ए को क्या लिख सकते हैं, ए की पावर एन आर टू, यानी एल की जगह ए को तो हमने एन आर टू लिख दिया और बी की पावर एल है तो इसको एन आर वन लिख लिया। बट ए की पावर एन क्या होता है, ई। इसको हम बेसिकली पहले यहाँ क्या लिख सकते थे, यहाँ लिख सकते थे हम ए की पावर एन की power R one dot A की पावर एन की पावर आर टू। इस तरह से तो ई की power R one dot A की पावर आर टू जो कि ई डॉट ई होगा हमारे पास, ये होगा ई। तो यहाँ से हो गया हमारे पास ऑर्डर ऑफ ए बी जो है वो डिवाइड कर रहा है एल को, यानी के ऑर्डर ऑफ ए बी अगर, अगर के है तो के डिवाइड कर रहा है एल को, जो कि हमें शो करना था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। If in a group G A की पावर फाइव बराबर ई, ए की पावर फाइव जो है वो ई है, and A B A inverse बराबर B square, four A B belongs to G, then show that order of A order of B बराबर थर्टी वन। तो इसको हम प्रूव करते हैं। वी हैव हमारे दिया हुआ है बी स्क्वायर बराबर A dot A B A inverse, तो यहाँ से हम अगर हम बी की दोनों तरफ स्क्वायर कर दें तो ये तो हो जाएगा बी की power four A B A inverse dot A B A inverse, ये हो गया। तो इसको लिख सकते हैं हम A B A inverse dot A inverse dot A B inverse, तो ए इनवर्स ए बराबर क्या हो जाएगा ई, तो ये हो गया बी की पावर फोर बराबर A B square A inverse, और इसको हमने दे दिया क्वेश्चन नंबर टू, ये हो गया। अब हम दोबारा से ये कर रहे हैं बी की पावर फोर डॉट बी की पावर फोर, तो ये हो गया A B square A inverse और A B square A inverse, तो यहाँ से हो गया बी की पावर एट बराबर ए बी की पावर फोर ए इनवर्स, ये हो गया हमारे पास। बट बी की पावर फोर क्या है हमारे पास, बी की पावर फोर जो है वो है A B square A inverse, तो बी की पावर फोर जो है ये हमारे पास बी की पावर फोर की वैल्यू पुट कर दी हमने, तो बी की पावर एट तो इसके इक्वल ही यहाँ पे वैल्यू पुट की, तो ए बी सॉरी यहाँ पे वैल्यू पुट की A B square A inverse A inverse, तो ये हो जाएगा हो गया ए की पावर एट बराबर ए स्क्वायर बी स्क्वायर ए की पावर माइनस टू।
अब ये हो गया हमारे पास, बट हमारे पास बी स्क्वायर भी बराबर है, बी स्क्वायर बराबर क्या डिफाइन था, बी स्क्वायर बराबर ए बी ए इनवर्स। तो यहाँ से हमारे पास बी स्क्वायर की वैल्यू पुट की तो ये A square A B A inverse A की पावर माइनस टू, ये हो गया बी की पावर एट बराबर ए की पावर ए क्यू बी ए की पावर माइनस थ्री, ये हो गया। अब तो बी की पावर एट और बी की पावर एट बराबर ये भी था हमारे पास, बी की पावर एट बराबर क्या था, A square B square A की पावर माइनस टू ये था। अब यहाँ पे हम बी की पावर सिक्सटीन निकालें तो बी की पावर सिक्सटीन दोनों तरफ मल्टीप्लाई किए तो ये हो गया ए स्क्वायर बी स्क्वायर एक power minus two, A square B square एक पावर माइनस टू, बट ए एक पावर माइनस टू एक पावर टू, ये तो ई हो जाएगा। तो ये हो गया हमारे पास बी की पावर सिक्सटीन बराबर ए स्क्वायर बी की पावर फोर ए की पावर माइनस टू। तो फिर से हमने बी स्क्वायर की वैल्यू पुट कर दी, बी स्क्वायर सॉरी बी की पावर फोर, बी की पावर फोर क्या है, A B square B inverse. तो यहाँ से हमने वैल्यू पुट की तो A A square B sorry A B square A inverse A minus three, तो ये हो गया ए की power three B square A minus three. अब ये हो गया हमारे पास। अब हम निकाल रहे हैं बी की पावर थर्टी टू, बी की पावर थर्टी टू तो A cube B square A inverse dot A cube B square A inverse, तो मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास ए माइनस थ्री से ए माइनस ए थ्री बराबर ई हो जाएगा। तो ये होगा एक बी की पावर थर्टी टू बराबर ए क्यू बी की power four A inverse sorry A की पावर माइनस थ्री। अब बी, बी की पावर फोर की हमारे पास वैल्यू है, बी की पावर फोर की वैल्यू क्या थी हमारे पास, A B square A inverse. तो ये हो गया हमारे पास बी की पावर थर्टी टू बराबर A cube A B square A inverse A की पावर माइनस थ्री, ये हो गया बी की पावर थर्टी टू बराबर ए की पावर फोर बी स्क्वायर ए की पावर माइनस थ्री। अब फ्रेंड्स हमारे पास बी स्क्वायर की वैल्यू भी है तो ये होगा बी की पावर थर्टी टू बराबर ए की power four dot A B A inverse A की पावर माइनस थ्री। अब यहाँ से ये हो गए बी की पावर थर्टी टू बराबर ए की पावर फाइव बी ए की power minus five, but order of ये हमारे पास दिया हुआ है ए की पावर फाइव बराबर जी। किसी ग्रुप में अगर कोई एलिमेंट है ए तो उसका ऑर्डर ऑफ ए बराबर अगर कोई एक एलिमेंट है एन तो order of A inverse, order of A inverse भी एन ही होता है। तो ऑर्डर ऑफ ए बराबर हमारे पास फाइव था तो ऑर्डर सॉरी ए की पावर फाइव था हमारे पास तो ए की पावर माइनस फाइव भी ई ही होगा। तो यहाँ से हमारे पास ये ई होगा, ई हो गया, तो बी की पावर थर्टी टू बराबर बी। अब दोनों तरफ हमने बी इनवर्स ऑपरेट कराया तो बी की पावर थर्टी टू, ये बी की पावर थर्टी टू डॉट ये होता हमारे पास बी की power thirty two dot B की पावर माइनस वन बराबर बी डॉट बी की पावर माइनस वन, तो ये हो जाएगा बी की power thirty one equal to E, जो कि यानी ऑर्डर ऑफ बी बराबर क्या है हमारे पास थर्टी वन, जो कि हमें शो करना था।
उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास problem, let G be a finite group with more than one element. G जो है एक फाइनाइट ग्रुप है जिसमें मोर देन वन एलिमेंट है। Then show that G has an element of prime order. तब हमें शो करना है जी जो है उसमें एक एलिमेंट होगा जो कि प्राइम ऑर्डर का होगा। तो let E not equal to G, E, E not एक एलिमेंट ले लिया ए जो कि not equal, A belongs to G जो कि नॉट इक्वल टू ई है। तो उस कंडीशन में हमारे पास इसके एलिमेंट सपोज ये है A, A square dot dot A की power T. Since G is finite, G जो है वो फाइनाइट है, तो उस कंडीशन में हमारे पास for some integer I and J, A I equal to A J, I greater than J, तो ये होगा सो ए आई माइनस जे बराबर ई, या ए की पावर एन बराबर ई, जहाँ पे एन बराबर क्या है आई माइनस जे। अब चूँकि ए, ए की पावर एन बराबर हमारे पास ई है और एन बराबर क्या है आई माइनस जे एक पॉजिटिव इंटीजर है। अब पॉजिटिव इंटीजर है तो उसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, पॉजिटिव इंटीजर को हम प्राइम फैक्टराइजेशन के रूप में लिख सकते हैं, पी या एन को हम लिख सकते हैं पी वन की power alpha one, P two की power alpha two dot dot P N की पावर अल्फा एन, जहाँ पे पी वन पी टू जो है वो प्राइम नंबर्स हैं, अल्फा वन अल्फा टू जो है वो कांस्टेंट है। जैसे सपोज कि हमें टेन को लिखना होता है, टेन को लिख सकते थे हम टू की पावर वन डॉट फाइव की पावर वन, यहाँ ये भी प्राइम ये भी प्राइम और ये कुछ नंबर्स। या सिक्सटीन को लिखते हैं तो हम टू की पावर फोर, ये प्राइम और ये एक नंबर। तो इस तरह से हमारे पास इस तरह से लिख सकते हैं इसको, ये हो गया। तो यहाँ से हम ए की पावर एन बराबर क्या है ई, तो यह यहाँ से हो गया ए की power P one alpha one P two alpha two dot dot P R, basically हमें P R, P R alpha R लिख रहे हैं यहाँ तक, तो इस फॉर्म में लिख सकते हैं। ये हो गया हमारे पास P R alpha R minus one dot P R, क्योंकि अगर हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे अंदर, अंदर इसका, क्योंकि हमें, हमें पता है कि ए की पावर पी की पावर क्यू अगर लेते हैं तो ए की पावर पी क्यू होता है, तो ये हमारे पास जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हम ऑटोमेटिकली ये हो जाएगा पी की पावर आर, पी की पावर आर और नीचे क्या हमारे पी की पावर आर की पावर पी आर की पावर अल्फा माइनस वन, तो ये हो जाएगा हमारे पास पी की power R alpha minus one dot P की पावर आर आ जाएगा। जब हम इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा पी की पावर आर अल्फा आर, जो कि ये हमारे पास फॉर्म है, यही फॉर्म है हमारे पास। तो ये हो गया और, और ये हो गया। तो यहाँ से हम कहेंगे कि ये ऑर्डर ऑफ इस एलिमेंट, इस एलिमेंट का ऑर्डर या तो वन होगा या पी आर होगा, या तो पी आर जो कि एक प्राइम नंबर है या तो वो प्राइम नंबर होगा या वन होगा। अगर वन प्राइम नंबर है तो हमारे पास ऑटोमेटिकली प्रूव होगा कि हमने प्राइम नंबर निकाल लिया इसका। अगर सपोज कि प्राइम नंबर नहीं है यानी कि वन है इसका, तो उस कंडीशन में हम इसको फिर से रिपीट करेंगे, क्योंकि तब उस कंडीशन में वन है, यानी कि वन इसका जो है ऑर्डर है, ये हमारे पास एक बार पी वन अल्फा वन, ये ये बेसिकली फिर से एक एन नंबर है, तो इसके लिए फिर से हम यही जो है दोबारा से रिपीट करेंगे, तो उसके लिए भी हमारे पास एक एलिमेंट मिल जाना चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो फिर से रिपीट करेंगे। इस तरह से रिपीट करते करते लास्ट में हमारे पास एक एलिमेंट मिल जाएगा जिसके पावर जो होगी वो प्राइम नंबर होगी। और क्यों मिल जाएगा? क्योंकि ई जो है वो लास्ट तक तो वन हो नहीं सकता, हर एलिमेंट का लास्ट तक के एलिमेंट का तो ऑर्डर वन हो नहीं सकता, क्योंकि लास्ट तक हर एलिमेंट का वन मिल जाएगा तो यानी ए जो है वो ए के इक्वल हो जाएगा। बट हमने पहले लिया कि ए जो है नॉट इक्वल टू ई है, कुछ एन से बड़ा है, तो यहाँ से ऑटोमेटिकली एक एलिमेंट के लिए वन से बड़ा मिलेगा ही मिलेगा। तो यहाँ से हमारे पास हो गया कि ये जो है उस ग्रुप में कम से कम एक एलिमेंट जो है वो प्राइम नंबर का मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास, suppose that G is a finite group with the probability that every non identity element has prime order. Suppose क्या है, जी जो है वो एक फाइनाइट ग्रुप है with the property that every non identity element has prime order. If Z G is non trivial, Z G जो है उसका सेंटर जो है वो नॉन ट्रेवल है, then prove that non identity element of G, then prove, prove that every non identity element of G has the same order. ये हमें शो करना है। तो इसके लिए let E not equal to A, यानी एक एलिमेंट ले लिया कि एक एलिमेंट ले लिया जो कि इक्वल नहीं है ए के, belongs to Z G, then order of A बराबर prime P, order of A बराबर prime P and order of B बराबर प्राइम क्यू ले लिया। Since order of A, A belongs to Z G, since A जो है वो बिलोंग्स टू जेड जी कर रहा है, तो ए बी बराबर बी ए, यानी सेंटर, सेंटर है तो सेंटर की डेफिनेशन से ए बी बराबर बी ए होगा। तो ए की पावर, ए बी की पावर पी क्यू को क्या लिख सकते हैं हम, ए की power P dot Q, B की पावर पी डॉट क्यू। अब चूंकि ए की पावर ये भी हमारे पास ऑर्डर ऑफ ए जो है वो पी है, ऑर्डर ऑफ बी जो है वो क्यू है, तो ये हमारे पास इस तरह इस फॉर्म में हो जाएगा ए की पावर पी की पावर क्यू डॉट ए की पावर क्यू डॉट पी की पावर पी, यानी ई डॉट ए की पावर पी डॉट ई की पावर क्यू, तो ये ई हो गया। तो यहाँ से हमारे पास हो गया ऑर्डर ऑफ ए बी जो है वो कर रहा है डिवाइड पी क्यू को, ये हो गया हमारे पास। Implies order of A B बराबर या तो वन होगा और पी क्यू जो पी भी एक प्राइम नंबर है, क्यू भी एक प्राइम नंबर है, तो इसको डिवाइड या तो पी कर रहा होगा या क्यू कर रहा होगा, तो यानी ऑर्डर ऑफ ए बी बराबर वन होगा या पी होगा या क्यू होगा। इफ ऑर्डर ऑफ ए बराबर वन है तो ऑर्डर ऑफ ए बराबर वन है तो उस कंडीशन में ए जो होगा वो बी इनवर्स के भी इक्वल होगा। तो ऑर्डर ऑफ ए बराबर ऑर्डर ऑफ बी इनवर्स बराबर ऑर्डर ऑफ बी, यानी अगर ऑर्डर ऑफ ए सॉरी ये friends order of A B है, ऑर्डर ऑफ ए बी बराबर अगर वन है, ऑर्डर ऑफ ए बी बराबर वन है तो उस कंडीशन में ए बी बराबर ए यानी ए बराबर बी इनवर्स ये होगा हमारे पास।
तो उस कंडीशन पी बराबर क्यू ऑटोमेटिकली प्रूव हो गया, क्योंकि ऑर्डर ऑफ पी ए बराबर पी था, ऑर्डर ऑफ बी बराबर क्यू था, बी इनवर्स का ऑर्डर ऑफ हमारे पास क्यू आ गया, तो ऑर्डर ऑफ बी इनवर्स बराबर ऑर्डर ऑफ बी होता है, तो वहाँ से हम ऑर्डर ऑफ बी बराबर दोनों के ऑर्डर सेम है, तो ये पी बराबर क्यू हो गया। If order of A B बराबर पी, अगर ऑर्डर ऑफ ए बी बराबर पी है, देन ए बी की पावर पी बराबर ई, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए की पावर पी डॉट बी की पावर पी, क्योंकि यहाँ डेफिनेशन जेड जी के एलिमेंट है, तो ये हो गया हमारे पास ए की पावर, इसको लिख सकते थे ए की पावर पी डॉट बी की पावर पी, बट ए की पावर पी बराबर क्या है हमारे पास, ई, ए की पावर पी बराबर क्या है, क्योंकि ऑर्डर ऑफ ए बराबर पी है, तो ए की पावर पी बराबर ई हो जाता, तो ये हो गया बी की पावर पी बराबर ई, यानी पी का पी का भी जो ऑर्डर है वो बी का जो ऑर्डर है वो भी क्यू है, तो या, या, या लिख सकते हैं क्यू बराबर order of B divide by P, या, या हो गया हमारे पास क्यू बराबर पी। अब ये हो गया सिमिलरली, सिमिलरली अगर ऑर्डर ऑफ ए बी बराबर क्यू लेके चलेंगे तो वहाँ से आ जाएगा हमारे पास order of B divided by order of Q, तो यहाँ से हो जाएगा क्यू, ये हो गया ऑर्डर ऑफ, बेसिकली हमारे पास क्या है, order of A divided by P and order of A divided by Q, order of A B, sorry order of A B, order of A B ये हो गया हमारे पास। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये कब, कब होगा, क्योंकि ऑर्डर ऑफ ए बी बराबर क्या है, P dot Q divided by P and P dot Q divided by Q, ये कब पॉसिबल है, जब हमारे पास ये दोनों पी और क्यू जो है वो सेम हो, तो उस कंडीशन में ये हो गया हमारे पास देन पी बराबर Q, therefore every non identity element of G has the same order. तो यहाँ से कह सकते हैं कि हर non identity element of G जो होता है वो सेम ऑर्डर का होता है। फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम cyclic group के कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस और थ्योरम्स लेंगे। Thank you friends.